कल है साल का सबसे आखरी दिन, तो क्या करने वाले हैं आप लोग, क्या बनाने वाले हैं? मैं तो कहती हूँ ना, चलो पीज़ा बनाते हैं, मज़े से खाते हैं और साल को खुशी-खुशी बाइ-बाइ कहते हैं यहां पर हमने सारे इंग्रीडियंट्स डाल के अपना डोर रेडी कर लिया हैं विसे पटक-पटक के मारने के बाद, तीस मिनट तक हम इसे ढख के रग देना हैं और तब तक यह अच्छा-खासा फर्मेंट हो जाएगा और उसके बाद जब यह फर्मेंट हो जाए तो आप एक धाली लेनी जिसमें कि ना मैं थोड़ा सा बड़ा पीजा बना पाऊं क्योंकि यह ना पीजा बनता है बड़े मुश्किल से तो लगता है बड़ा ही बन जाए तो यहाँ मैंने पीजा को बना लिया है सौस लगा दिये और उसके बाद मैंसे पका लिया है पहले बेस को उसके बाद मैंने इसमें चीज डाली है और सारी वेरीज डाली है अब को गया गाजर को अट डालता है पीजा में अरे भई सब चलता है पीजा में घर का पीजा ऐस ही होता है और इसको मैंने अच्छे से बगा लिया है तीस मिनट तक और उसके बाद चीजबुल ठीक था तो खाओ भी हो और मौच करो